हेलो एवरीवन, तो यार आज से हम लोग पढ़ने वाले हैं kinematics को, और kinematics को इसलिए पढ़ने वाले हैं क्योंकि बेहतरीन चैप्टर है और यहीं से physics, अपनी असली physics स्टार्ट होती है, यहीं से physics के मजे स्टार्ट होते हैं। तो kinematics को समझते हैं। तो अगर kinematics शब्द को यार तोड़ा जाए, kinematics का संधि विच्छेद ही किया जाए, तो काइना धन मैटिक्स। काइने का मतलब होता है motion और मैटिक्स का मतलब होता है मेजर करना, यानी motion को मेजर करना। kinematics हम लोग motion को मेजर करने वाले हैं। अगर थोड़ी टेक्निकल डेफिनेशन बोले जाए तो किसी भी बॉडी के motion को स्टडी करना, kinematics में हम लोग किसी भी motion के, किसी भी बॉडी के motion को हम लोग स्टडी करेंगे। एक एग्जांपल के तौर पर लेते हैं, मान लीजिए कि आप किसी एक रोड के किनारे बिंदास खड़े हुए हैं और आपके सामने से कार निकलती है, ठीक है, आपके सामने से एक कार निकलती है और आप कार को देखते हैं। कार में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, कार का पहिया घूम रहा है, पहिए, पहिए के बीच में कुछ अलग प्रकार की रिंग लगी है या मिरर है, कार में कुछ बेहतरीन लोग बैठे हैं, कोई स्टार बैठा है, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन जब आप kinematics पढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें आप नहीं देखेंगे, सिर्फ आप कार का motion देखेंगे। फील आई होगी कि हमें kinematics में करना क्या है। kinematics में हमें यही करना है कि किसी भी object की, किसी भी पार्टिकल की हमें सिर्फ motion को देखना है, सिर्फ हमें motion को देखना है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक कार जाती हुई आपको दिखाई दे रही है। आपको कुछ नहीं देखना है कि कार का पहिया घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। वैसे इस एनिमेशन में तो नहीं घूम रहा है। आपको कार का कलर किससे भी मतलब नहीं है, आपको ये भी मतलब नहीं है कार असली है या नकली है। आपको सिर्फ ये देखना है कि कार मूव कर रही है और उसका motion क्या है, इतनी सी बात। लेकिन एक चीज और ऐड करेंगे हम लोग kinematics पढ़ते समय, motion को तो एनालाइज करेंगे लेकिन बिना ये जाने कि वो, वो motion किस कारण से हो रहा है। motion का कारण भी हम लोग नहीं समझेंगे, हमें सिर्फ जिद्दी है हम लोग kinematics, हम लोग सिर्फ motion को एनालाइज करेंगे, ये भी नहीं जानेंगे कि motion किस कारण से हो रहा है। जैसे कार चलती हुई आपको दिखाई दे रही है, आपको किसी के बारे में चिंता नहीं करनी है, कार को ड्राइवर चला रहा है या कार को कार का इंजन चला रहा है, कार टायर की वजह से चल रहा है जो कांटेक्ट पर हो, रो, रोड के कांटेक्ट पर है, आपको कुछ भी नहीं सोचना है भाई। कौन चला रहा है कौन नहीं चला रहा है इससे आपको मतलब नहीं है, चल रही है, motion हो रहा है, आपको सिर्फ motion को देखना है kinematics के अंतर्गत। एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए कि एक बॉल एक आपके सामने दिखाई दे रही होगी। अब यार आपको क्या करना है, kinematics अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको सिर्फ motion को देखना है बॉल के, कि इसका motion हाँ पैराबोलिक motion है, हाँ हम लोग टू डी में पढ़ेंगे भी इसको, लेकिन आपको ये नहीं देखना है कि ये बॉल है, ये फुटबॉल है, या मेसी ने मारी है रोनाल्डो ने मारी है। आपको इसके बारे में चिंता नहीं करनी है कि इतना अच्छा पैराबोला बना या मेसी ने मारा होगा, नहीं यार, आपको नहीं पता करना है किसने मारा, आपने सिर्फ motion को देखना है। तो अगर एक बार और हम इसकी डेफिनेशन बनाना चाहें, जो आप लिख भी सकते हैं, kinematics से हम लोग किसी भी बॉडी के motion को स्टडी करते हैं बिना ये जाने कि वो motion किस कारण से हो रहा है। वही मैंने आपके सामने यहाँ लिख के रख दी है।
बिना ये जाने कि motion किस कारण से हो रहा है। तो ये हम लोग यहाँ पर kinematics से हम लोग ये सारी चीज़ें करने वाले हैं, motion को देखने वाले हैं। अब बहुत हो गया यार motion, motion, motion को समझा जाए, ये motion होता क्या है, motion को थोड़ा रिफाइन। तो motion को यार एक सवाल से समझते हैं। आपसे मैं एक सवाल से पूछता हूँ, सिंपल सा छोटा सा नन्ना सा सवाल कि आपको कोई चीज़ motion में कब दिखाई देती है? आप कहोगे भैया motion, मैं कहता हूँ पर ये बता दे कि भाई तो कोई चीज़ चलती हुई कब दिखाई देती है? तो आप कहें चलती हुई, चलती हुई का मतलब कि कोई चीज़ अगर यहाँ मेरे सामने अगर यहाँ है, अगर वो चल रही है तो थोड़ी देर बाद यहाँ हो जाएगी। ये बिल्कुल फील है, ये फील है, ये, ये आपने महसूस किया होगा कोई चीज़ आपके सामने अगर चल रही है तो अब कहीं ना कहीं वो पहले यहाँ थी, फिर यहाँ पहुँच गई, थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद यहाँ पहुँच गई, थोड़ी देर बाद। अब इसी फील को टेक्निकल डेफिनेशन देते हैं, थोड़ी देर बाद यानी कि समय चल रहा है। कोई चीज़ किसी को आप देखते हैं तो समय तो हमेशा ही चलता रहता है, लेकिन अगर कोई चीज़ आपको चलते हुए दिख रही है यानी कि वो अपनी position को चेंज कर रही है। तो motion की डेफिनेशन क्या हो गई कि अगर कोई बॉडी, अगर कोई बॉडी समय के साथ अपनी position को चेंज कर रही है यानी कि वो मूव कर रही है, यानी कि वो चल रही है। सिंपल सरल डेफिनेशन, सिंपल फील के साथ, समझ में आई? ठीक है। अब यार कोई भी कह सकता है कि ये भी तो motion है, ये भी तो motion है, <laughs> ये भी तो motion है, ये क्या है? मैं कहूँगा हाँ भाई motion है, लेकिन kinematics में हम लोग जिद्दी हैं। हम लोग kinematics में किसी भी बॉडी को, एक बॉडी मान लीजिए, ट्रक मान लेता हूं, ट्रक, ठीक है, ये ट्रक हो गया, ये एक बॉडी हो गई। Kinematics में हम लोग किसी भी बॉडी को पार्टिकल की तरह ट्रीट करते हैं। Kinematics में हम लोग किसी भी बॉडी को पार्टिकल की तरह ट्रीट करते हैं। अगर इतना बड़ा ट्रक है तो हम लोग उसको पार्टिकल मानेंगे, क्योंकि एट द एंड यार हमें देखना तो सिर्फ motion को ही है, हमें देखना तो सिर्फ motion को ही है। इसीलिए kinematics में बेशक मूवमेंट, ये भी motion है, ये भी motion है, लेकिन अगर कोई, अगर मैं मान लीजिए कि मेरे यहाँ पर आप एक गोल गोल बना दो ऐसा ऐसा, फिर आप खूब में मूव करता रहूँ, ये छोटा सा बिंदु, इसकी कोई डायमेंशन लेस है यार, इसको हम लोग डायमेंशन लेस मान ले सकते, मतलब इसकी कोई डायमेंशन नहीं है, डायमेंशन लेस मान लेते, पार्टिकल मान लेते, बहुत छोटा, जितना भी जूम करो उतना ही छोटा, क्योंकि एट द एंड यार हमें काइनेमेटिक में सिर्फ motion देखना है, हमें उसके आकार से मतलब नहीं है, उसके मास से मतलब नहीं है कि कितना भारी है, कितना बड़ा है, उससे मतलब नहीं है। मूव कर रहा है, सिर्फ उसका motion हमें दिखना चाहिए, इतना परफेक्ट है, इतना काफ़ी है। इसीलिए डेफिनेशन जो अभी हमने आपको लिखवाई थी यहाँ पर, जो आपके सामने आई होगी motion की, नहीं आई होगी अब आएगी, तो ये है motion की डेफिनेशन कि कोई, कि कोई भी बॉडी समय के साथ अपनी position चेंज कर रही है तो वो मूव कर रही है, तो बॉडी की जगह आप पार्टिकल कर लेना, क्योंकि हम लोग kinematics में किसी भी बॉडी को पार्टिकल की तरह ट्रीट करते हैं। सवाल में आपको कार मिलेगी, हवाई जहाज मिलेगा, ट्रेन, ट्रेन, ट्रेन नहीं, ट्रेन की लेंथ दी जाती है, कार मिलेगी, व्यक्ति मिलेगा, उसे आपको एक पार्टिकल की तरह ट्रीट करना है। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि हमें यार उसके इस वाले motion से मतलब नहीं है, हमें सिर्फ उसके जो motion की डेफिनेशन बताई कि समय के साथ उसकी position चेंज होनी चाहिए, हमें position वाले motion से मतलब है कि अगर वो चल रहा है उससे motion मतलब है। और बेसिक फील तो यही है, physics की यही खूबसूरती है। एक थोड़ी सा ज्ञान लीजिए, थोड़ी बुद्धि की बात है कि physics एक अच्छी चीज़ हम लोग यार यहाँ से ये सीख सकते हैं कि अगर हम कोई प्रॉब्लम के पीछे भाग रहे हैं, अगर हमें कोई, कोई चीज़ सॉल्व करनी है, चाहे वो physics में हो, चाहे मैथ में हो, चाहे अपने साधारण जीवन में हो, अपनी पर्स-, पर्सनल लेवल की परेशानी हो, तो सबसे पहले यार जो चीज़ हमें पकड़नी है, जो चीज़ को हमें कैच करना है, हमें उसी पर फोकस करना चाहिए। अ, मान लीजिए कि आप मोटे होते चले जा रहे हैं, है ना, एक बहुत फनी सा उदाहरण है, मतलब हाँ आप मोटे चले होते चले आ रहे हैं, तो आपको सबसे पहले कारण पता करना पड़ेगा कि वो आप मोटे हो क्यों रहे हैं। <laughs> वैसे ब-, बड़ा बेकार उदाहरण है यार, लेकिन आप मेरी बात, मेरी फील समझ, मैं कहना क्या चाहता हूँ कि किसी भी परेशानी के पीछे भागें, किसी की, किसी भी प्रॉब्लम को अगर सॉल्व करने जा रहे हैं तो सबसे पहले उसके कोर को पकड़ें, जो आपको स्टडी करना है उसी को देखें। kinematics हमने, हमें, हमें सिर्फ motion को स्टडी करना है, हमें सिर्फ motion से मतलब होना चाहिए, हमें, हमें उसके आकार से क्या लेना देना, हमें किसी बॉडी के आकार से क्या लेना देना, इसीलिए हम लोग किसी बॉडी को पार्टिकल की तरह ट्रीट करते हैं। It is clear. तो यहाँ पर एक एनिमेशन देखिएगा, अगर एक कार आपके सामने चल रही है तो अब तो यार आपको कार भी नहीं देखनी है, अब सिर्फ कार को एक पार्टिकल समझ के, जैसे लाल आपको यहाँ पर दिखा होगा, वो मान के आपको चलना है। तो ये हो गया अपना motion. एक्चुअली में motion हम लोग बॉडी नहीं पार्टिकल को पार्टिकल तरह ट्रीट करते हैं, ये मैं बताना चाहता हूँ। अब यार अंडरस्टैंडिंग ऑफ motion, तो यार आप motion समझने की कोशिश करते हैं और एक फील से समझने की कोशिश करते हैं। तो यार कभी आपने देखा होगा, कभी आपने ऐसा फील किया होगा, महसूस किया होगा कि कभी आप हाईवे पे चल रहे होते हैं, आपके पिताजी मोटरसाइकिल, कोई भी मोटरसाइकिल चला रहा होता है, हाईवे पे आप गुजर रहे होते हैं, कभी भी आप एक ट्रक को क्रॉस करते हैं, ट्रक को क्रॉस करते वक्त आप यार जब ट्रक की बॉडी को देखते हैं तो आपको वो रुका हुआ दिखाई देता है और नीचे पहिए बहुत तेजी से घूम रहे होते हैं, लेकिन ट्रक आपको रुका हुआ दिखाई देता, दिखाई देता है। ऐसा आपको फील हुआ, कभी आपने फील किया है? हंड्रेड परसेंट किया होगा यार, हंड्रेड परसेंट कि आप कि कार में भी बैठे हो, किसी कार में बैठे हैं और कार किसी ट्रक को क्रॉस कर रही है, किसी अन्य वाहन को क्रॉस कर रही है, जब आप उसके बराबर होते हैं तब उसको आपको वो कार रुकी हुई दिखाई देती है या वो ट्रक रुका हुआ दिखाई देता है। बेशक उसका पहिया बहुत तेजी से घूम रहा है, रोड के हिसाब से तो बहुत तेजी से चल रहा है, आपको वो रुका हुआ दिखाई देता है। वहीं एक किसान अगर खेत में नीचे काम कर रहा है उसी हाईवे पर, वो जब उस ट्रक को देखता है तो उसके लिए वो ट्रक मूव करता हुआ दिखाई देता है, उसे बहुत तेजी से वो मूव करता हुआ दिखाई देता है, आपको वो रुका हुआ दिखाई देता है। ये क्या मतलब? किसी के लिए कोई चीज मूव कर रही है और किसी के लिए, किसान के लिए कोई चीज मूव नहीं कर रही है। ये क्या गेम हुआ? ये क्या गेम? तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कोई चीज अगर motion में है या कोई चीज रेस्ट पर, ये एक रिलेटिव टर्म है।
कोई चीज किसी के लिए रेस्ट पर हो सकती है और किसी के लिए रेस्ट पर नहीं भी हो सकती है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि कोई भी चीज को हम ये नहीं कह सकते कि वो रेस्ट पर है या motion पर है। ये ऑब्जर्वर पर डिफाइंड होता है। ऑब्जर्वर है वो बताता है, ऑब्जर्वर मतलब देखने वाला, उसके वो देखता है कि हाँ ट्रक मेरे लिए रुका है। ऑब्जर्वर जब किसान बन जाता है तो उसके लिए ट्रक चल रहा होता है। यानी कि रिलेटिव, रिलेटिव है, rest and motion relative term है। किसी के लिए कोई चीज़ रेस्ट पर हो सकती है, किसी के लिए कोई चीज़ motion पर हो सकती है। और ऑब्जर्वर हमेशा अपने आप को रेस्ट पर मानता है। ये भी आपने फील किया होगा, मैं आपको एग्जांपल दूंगा। ऑब्जर्वर हमेशा अपने आप को रेस्ट पर मानता है। आप यार कभी ट्रेन पर सफ़र किए हो? ट्रेन पर, ट्रेन पर आप सफ़र करते हो, मान लीजिए कि आप आगरा से दिल्ली जा रहे हैं और आगरा से दिल्ली जाते वक्त आपने थोड़ी नींद ले ली, ऐसा सो गए, ऐसे सो गए, आप सो गए और कुछ देर बाद आप उठे, आपने मम्मी से पूछा कि क्या हम लोग दिल्ली आ गए, क्या दिल्ली आ गया? आप मम्मी से क्या पूछे, क्या दिल्ली आ गया? तो मम्मी कहे अभी दिल्ली नहीं आया, सो जा। जो आपने कहा उसको ध्यान से सुना, जो, जो आपने कभी ऐसा ही कहते, कभी आप कहीं भी जा रहे हो तो ये कहते हैं, ट्रेन पर बैठे हैं, कहते हैं वो चीज़ वो, वो जगह आ गई, क्या दिल्ली आ गया? क्या वास्तव में दिल्ली आता है यार? क्या वास्तव में दिल्ली आता है? दिल्ली नहीं आता है, आप जा रहे होते हैं, लेकिन आप अपने आप को हमेशा रेस्ट पर मानते हैं, आपको लगता है सारी दुनिया चल रही है, हम रुके हैं, दिल्ली आ रहा है। दिल्ली क्या आएगा भाई? दिल्ली नहीं आता है, आप जा रहे होते हैं, लेकिन एज ए ऑब्जर्वर आपको लगता है कि आप रेस्ट पर हैं। और टेक्निकली और physics में हम लोग ऑब्जर्वर को हमेशा रेस्ट पर मानते हैं। Observer never move, observer never move, ये बात आप ध्यान दीजिएगा भाई साहब। ऑब्जर्वर हमेशा अपने आप को रेस्ट पर मानता है। और वहीं जो दिल्ली स्टेशन पर आपके रिलेटिव हैं, रिश्तेदार हैं, आपको लेने आए हैं, उसको, उसको क्या लगता है कि ट्रेन आ रही है। वो पूछेगा बगल वाले से, वो आगरा से ट्रेन आने वाली ट्रेन क्या आ रही है? तो वो कहेगा हाँ भाई आ रही है। उसके लिए जो स्टेशन, दिल्ली स्टेशन पर लोग खड़े हैं उनके लिए ट्रेन आ रही है, आपके लिए दिल्ली आ रहा है। आप एज ए ऑब्जर्वर, जब आप ट्रेन पर बैठे एज ए ऑब्जर्वर देख रहे हैं तो आपके लिए ट्रेन सब कुछ रुका है, आप रुके हुए, दिल्ली आ रहा है। दिल्ली स्टेशन पे खड़ा आपका रिश्तेदार, उसके लिए सारी दुनिया रुकी है, उसके लिए ट्रेन आ रही है। समझे? ऑब्जर्वर अपने आप को हमेशा रेस्ट पर मानता है, ऑब्जर्वर नेवर मूव। उस, इसीलिए जब आप कार मोटरसाइकिल पर बैठे थे, ट्रक को देख रहे थे, तो आप अपने आप को रेस्ट पर मान रहे थे, इसीलिए आपने किया हम तो मूव नहीं कर रहे हैं, यानी ये ट्रक भी मूव नहीं कर रहा है। ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर नेवर मूव, अपने आप को कभी आप मूव करता वो नहीं मानते। वहीं किसान कहेगा हाँ यार हम भी, हम मूव नहीं कर रहे, वो ट्रक मूव कर रहा है, ट्रक अपनी position को चेंज कर रहा है, यानी कि ट्रक मूव कर रहा है, मैं तो मूव नहीं कर रहा हूँ, ऑब्जर्वर नेवर मूव। तो ये एक समझ में आई। और एक और एग्जांपल ले लेते हैं एक एनिमेशन के तौर पर, अभी एनिमेशन थोड़ी देर बाद मैं दिखा दूंगा, दिखा दूंगा।
मान लीजिए कि आप एक ताजमहल, ताज एक नहीं, एक ही ताजमहल है, आप ताजमहल देखने गए, तो मैंने आपसे सवाल किया, आप मेरे साथ ताजमहल देखने गए, मैंने आपसे सवाल किया कि बताइए ताजमहल रेस्ट पर है या motion पर है? तो आप ऐसे देखेंगे कि क्या बकवास कर रहे हो भाई, ताजमहल तो रेस्ट पर है, ताजमहल कहाँ मूव कर रहा है और कैसे भी मूव नहीं कर सकता ताजमहल। आप यही कहेंगे क्या मूर्खता वाली बात कर रहे हो, ताजमहल कभी मूव कर रहा है, ताजमहल तो रेस्ट पर है, यानी कितने सालों से रेस्ट पर है। तो मैंने तुरंत फोन मिलाया एस्ट्रोनॉट को जो अंतरिक्ष स्टेशन पर बैठा है और जो कंडीशन ऐसी है कि वो इंडिया के ऊपर ही है अंतरिक्ष स्टेशन फिलहाल। तो उससे मैं फ़ोन फ़ोन करूं कि ये बता कि ताजमहल तुझे कैसा दिखाई दे रहा है, मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है या चलता हुआ दिखाई दे रहा है। वो तुरंत देखेगा, ऐसा दूरबीन वूरबीन लगा के कैमरा वैमरा जूम करके, उसे ताजमहल घूमता हुआ दिखाई देगा, मतलब पृथ्वी पूरी घूम रही होगी तो उसके साथ ताजमहल भी मूव करता हुआ दिखाई देगा। उसके लिए जो स्टेशन पर बैठा व्यक्ति है, अंतरिक्ष स्टेशन पर बैठा व्यक्ति है, उसके लिए ताजमहल मूव कर रहा होगा। आपके लिए आप यहाँ पर गुस्सा हो रहे होंगे हमसे कि क्या बात कर रहे हो, ताजमहल मूव कर रहा है कि नहीं मूव कर रहा है। आप कहीं रेस्ट पर है, धरती पर खड़े होकर आपको ताजमहल रेस्ट पर दिखाई देगा, धरती के बाहर आप देखेंगे जाकर के तो आपको पूरी पृथ्वी घूमती हुई दिखाई देगी। यार सब कुछ घूम रहा है, पूरा पूरा सौरमंडल घूम रहा है, पूरा पूरा अंतरिक्ष घूम रहा है। कोई भी चीज़, ये सिर्फ कोई भी चीज़ रेस्ट पर, कोई भी चीज़ motion में है, ये सिर्फ हम लोग यार, ये रिलेटिव टर्म है, ये ऑब्जर्वर पर निर्भर करता है। जैसे कि एनिमेशन देखिएगा कि आप मान लीजिए आपने कोई बिल्डिंग देखी, ठीक है, आपको ये बिल्डिंग रेस्ट पर दिखाई दे रही है। जब आपने ये बिल्डिंग किसी भी अंतरिक्ष स्टेशन से देखी, यहाँ पर आपको रॉकेट दिखाई दे रहा होगा, लेकिन किसी भी अंतरिक्ष स्टेशन से देखी, वहाँ पर पूरी पृथ्वी घूम रही है, तो वो बिल्डिंग आपको मूव करती हुई दिखाई देगी। ये सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है। तो जो मेरा कंक्लूजन है वो ये है कि कोई भी चीज़ पूर्णतः रेस्ट और motion पर नहीं होती है, रेस्ट और motion एक रिलेटिव टर्म है। इज इट क्लियर? तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि रेस्ट एंड motion एक रिलेटिव टर्म है। तो रेस्ट एंड motion रिलेटिव है। क्या है? रिलेटिव, रिलेटिव है भाई रेस्ट और motion. इतना क्लियर होगा, motion को हम लोगों ने समझ लिया है। अगर हम लोगों ने motion को तो समझ लिया है, अब फ्रेम ऑफ रेफरेंस को समझते हैं। फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है? तो फिर से मैं एक फील्ड से स्टार्ट करता हूं। मैं अगर आपसे कहूं कि दिल्ली कितनी दूर है, मैं आपसे सिर्फ इतना स्टेटमेंट कहूं कि दिल्ली कितनी दूर है, तो आप क्या कहेंगे कि पूरी बात बताओ, दिल्ली कितनी दूर है, कहां से कितनी दूर है। आप ये कहेंगे कहां से कितनी दूर है, आप इतना कहेंगे तो कहां से, तो आपको कुछ बताना पड़ेगा, आगरा से, लखनऊ से, कानपुर से, इलाहाबाद से, वाराणसी से। आपको कोई नाम देना पड़ेगा कि वाराणसी से दिल्ली इतनी दूर है, कानपुर से दिल्ली इतनी दूर है।
केवल इतनी स्टेटमेंट से काम नहीं चलेगा कि ये बताओ कि दिल्ली कितनी दूर है, ये तो बताना पड़ेगा कहाँ से दूर है। तो जो कहाँ शब्द आया है यही फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, रेफरेंस फ्रेम है कि यहीं से हम, जैसे कानपुर से 400 किलोमीटर दिल्ली दूर है, यानी कि तो कानपुर हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो गया, रेफरेंस फ्रेम हो गया। इसकी, इसकी मदद से मैंने दिल्ली को, दिल्ली की डिस्टेंस को डिस्क्राइब किया है। सिंपल फील है फ्रेम ऑफ रेफरेंस की ये कि किसी की पोजीशन। अब मान लीजिए एक उदाहरण मैंने दिया था कि ट्रक मूव कर रहा है, ट्रक, अ, किसान के लिए मूव कर रहा था, तो किसान के हिसाब से, किसान के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में ट्रक की पोजीशन चेंज हो रही थी, इसलिए वो मूव कर रहा था। आपके लिए वो ट्रक मूव नहीं कर रहा था, आप as a frame of reference आप जब ऑब्जर्वर आपने माना था, तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस की बेसिक फील है। पर अब टेक्निकल डेफिनेशन पर आते हैं, या सिर्फ फील से काम नहीं चलने वाला, टेक्निकल डेफिनेशन का यूज हो गया क्योंकि हमें न्यूमेरिकल्स एट द एंड न्यूमेरिकल्स यार करने हैं। तो फिर से एक यार एक फील थोड़ी सी और हो जाए इसको टेक्निकल डेफिनेशन को ही डिस्क्राइब करने के लिए। मान लीजिए कि आपको मुझसे मिलने जाना है, तो आपने कहीं पर मेरे आसपास आप आए और आपने किसी से मेरे जानने, जो मुझे जानता है मैं कहाँ रहता हूँ, उससे आपने मेरा पता पूछा, तो मेरे जानने वाले ने वहाँ से जहाँ पर आप खड़े हैं, क्योंकि आप जहाँ खड़े होते वहीं से कोई पता होता था कि यहाँ से यहाँ जाओ, तो आपने पूछा कि भाई साहब Pankaj Pal का घर किधर है, तो उसने बताया, उसने ऐसे बताया कि सबसे पहले आप इधर जाना, इधर चले जाना 200 मीटर, उसके बाद इधर मुड़ जाना 500 मीटर, Pankaj Pal का घर आ जाएगा। लेकिन फिर आप ये भी पूछेंगे ठीक घर तो आ जाएगा, वो कितनी मंजिला पे रहते हैं, कितनी माले पर रहते हैं, तो आप कहेंगे 10वें माले पर रहते हैं, तो पहले इधर जाना, इधर जाना, तो आपको घर मिल जाएगा। और यानी कि अगर इसमें एनिमेशन में आप देखना चाहें तो पहले आप इधर गए, पहले आप इस डायरेक्शन में गए, फिर इस डायरेक्शन में गए, अब मेरे कमरे तक पहुंचने के लिए आप ऊपर भी गए, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है, आपको ऊपर भी जाना पड़ेगा। अब आप मेरे कमरे में पहुंच गए, यानी अभी आपने क्या किया है कि आपने मान लीजिए इस डायरेक्शन में आप गए, ठीक है, फिर आप गए कि इस डायरेक्शन में जाओ भाई, और फिर आप एक ऊपर बिल्कुल थ्री डी में, मतलब बिल्कुल अगर ऐसा ये, ये मार्कर बना दो, ये बिल्डिंग हो गई पहले, जैसा कि आपको एनिमेशन में दिख रहा है, तो आप यहाँ गए, आप मेरे कमरे में पहुँच गए। तो क्या मैं वहाँ पर मिलूंगा? आपसे मेरा सीधा सवाल है। मान लीजिए कि आपको मेरी लोकेशन मिल गई, मैं यहाँ रहता हूँ, आपको मेरी लोकेशन मिल गई कि इधर जाओ, इधर जाओ, इधर जाओ, ऊपर जाओ, इस डायरेक्शन जाओ, फिर इस डायरेक्शन जाओ, फिर ऊपर जाओ, ठीक है, आपको मेरी लोकेशन मिल गई, क्या मैं आपको वहां पर मिलूंगा? यार मेरा वहां पर कमरा है, मैं वहां पर हो भी सकता हूं, नहीं भी हो सकता हूं। तो इसके लिए आपको क्या पता होना चाहिए कि Pankaj Pal घर पर कब रहते हैं। आपको टाइम भी पता होना चाहिए कि पंकज भैया घर पर कब रहते हैं। जब आप फिक्स सही टाइम पर सही जगह पर पहुंचेंगे तब हम आपको मिलेंगे। यानी कि किसी भी पार्टिकल की पोजीशन को डिस्क्राइब करने के लिए आपके पास तीन चीजें होनी चाहिए। एक्स एक्सिस, इसे हम लोग एक्स एक्सिस मान लेते हैं भाई साहब, ये होगी एक्स एक्सिस, ठीक है, इसे प्लस एक्स बोलते हैं, इसे माइनस एक्सिस, इस ये होगी भाई साहब वाई एक्सिस, Y plus minus Y, X Y और जेड यानी बिल्डिंग की ऊंचाई जेड। ये हो गया अपना कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेट सिस्टम जो आपको मेरी लोकेशन बताएगा मेरे घर की। और टाइम इज इंपॉर्टेंट कि आपको अगर मेरे पास पहुंचना है, मुझसे मिलना है, तो आपको, वैसे इतना खास भी नहीं हूं कि मुझसे मिला जाए, टाइम इज इंपॉर्टेंट कि टाइम को भी आपको ध्यान देखना कि कब होते कब है ये घर पर। तो टाइम तो ये हो गया भाई साहब अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस बिल्कुल सरल शब्दों में। अगर डेफिनेशन अगर अंग्रेजी में बनाना चाहो तो कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है, इसमें घड़ी लगी हुई है जैसा कि मैं आपके सामने यहाँ दिखा रहा हूँ। ये मैंने अपनी मन से मतलब अपनी भाषा में ये डेफिनेशन बनाई, आप नोट कर ले सकते हैं और इस फील को समझ सकते हैं कि मैं कहना क्या चाहता हूँ कि अगर किसी भी पार्टिकल की पोजीशन को आपको डिस्क्राइब करना है तो आपको एक्स डायरेक्शन चाहिए होगी, वाई डायरेक्शन चाहिए होगी, जेड डायरेक्शन चाहिए होगी और टाइम चाहिए होगी कि किस टाइम पर वो वहां पर था। तो this is the simple feel of frame of reference. मैंने आपको अच्छी तरह समझाने की कोशिश करी है। अब यार थ्री डी वर्ल्ड की बात आ गई, तीन दुनिया की बात आ गई। अब मतलब कि तीन डायमेंशन, हम लोग जो रहते हैं थ्री डायमेंशन दुनिया में रहते हैं ना, लेकिन जो मैं आपको मोबाइल पर दिख रहा हूँ वो टू डी दिख रहा हूँ, जो फ्लैट मोबाइल की स्क्रीन है उसमें क्या मैं अगर ऐसा करूँगा तो क्या हाथ स्क्रीन से बाहर थोड़ी नहीं आ जाएगा। मैं आपको टू डी में दिख रहा हूँ, मैं इस कमरे में हूँ और जो आप भी जो इस यहाँ पर बैठे हैं वो एक, वो एक थ्री डी दुनिया है, यानी वहाँ पर एक्स एक्सिस भी, अगर मैं इसको एक्स मान लूँ, इसको वाई मान लूँ, इसको जेड मान लूँ, तो अगर मैं यहाँ से ये फ्रेम ऑफ, वो कोना है मेरे कमरे का कोना है, उसे मैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस मानूँ तो उसके हिसाब से मेरी जो अभी यहाँ पर मैं खड़ा हो जाता हूँ, उसके हिसाब से मेरी जो आँख है, ये वाली आँख की लोकेशन क्या है देखना कितनी है, ये रहा एक्स, ये होगा लगभग 1.2 मीटर, नहीं नहीं 1.5 नहीं 2 मीटर, 2 मीटर एक्स वाई मेरी जितनी लंबाई है 1.73, तो एक्स में चला 1.2 मीटर, वाई में चला 1.73 मीटर और जेड में, जेड में यहाँ से मैं कितना दूरी पर हूँ, यहाँ से मैं कितनी दूरी पर हूँ, दो दो पचास सेंटीमीटर। तो ये हमारी कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड में मेरी जो आँख की जो कोऑर्डिनेट्स है वो आ गई हैं। टाइम, टाइम क्या है, जो टाइम हो रहा है उस टाइम पर मेरी आँख यहाँ पर है। तो ये हो गया कोऑर्डिनेशन सिंपल सी फील। अब थ्री डी दुनिया में अब समझते हैं motion को, समझते हैं type of motion, type of motion. तो टाइप ऑफ motion पाथ के हिसाब से कि उसका पाथ किधर है, motion टाइप ऑफ motion लेकिन पाथ के हिसाब से। तो एक होता है one dimension motion, one dimension motion, मेरी राइटिंग अभी बहुत खराब है यार। वन डायमेंशन motion, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है सिंपल सा मीनिंग है, यहाँ पर लिख के आ जाएगी आपको कि कोई भी, कोई भी object अगर स्ट्रेट लाइन में चल रहा है तो वो एक वन डी motion कर रहा है। कोई भी object अगर, कोई भी पार्टिकल अगर एक स्ट्रेट लाइन में चल रहा है तो वो एक वन डी motion कर रहा है। सिंपल सी डेफिनेशन। इसका मतलब ये है कि अगर मान लीजिए थ्री, थ्री डी वर्ल्ड है, अगर ऐसा कोई चल रहा है ऐसे सीधी लाइन में।
तो ये बंडी मोशन है। क्या है ये? बंडी मोशन है, इसे हम लोग बंडी मोशन कहेंगे, ठीक है। स्ट्रेट लाइन में चलना चाहिए, कहीं भी चले वो बंडी मोशन कहलाएगा। कुछ लोग मानते हैं, जैसे कि यहाँ पर बना देता हूँ कि ये हो गया एक्स एक्सिस और ये हो गया वाई एक्सिस, ये जो है ये, ये एक स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं है। कुछ लोग मानते हैं, क्यों नहीं, क्यों कहते, कहते हैं कि यहाँ पर एक्स और वाई दोनों कोऑर्डिनेट चेंज हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर एक्स कुछ और वाई भी कुछ और है, एक्स कुछ और वाई भी कुछ और है, तो ये एक स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं है, एक बंडी मोशन नहीं है। मैं कहूँगा ये बंडी मोशन है। बंडी मोशन का केवल और केवल ये मतलब है कि कोई भी अगर ऑब्जेक्ट या बॉडी एक स्ट्रेट लाइन में मोशन कर रही है तो बंडी कहलाएगी। अब यार उसके तीनों कोऑर्डिनेट मैंने तो यहाँ पर बताया, मैं थ्री डी दुनिया में हूँ, उस कोने को मैंने वो मान रखा है क्या फ्रेम ऑफ रेफरेंस, उसके हिसाब से मैं ऐसे चल रहा हूँ, तीनों कोऑर्डिनेट चेंज हो रहे हैं, लेकिन फिर भी मेरा जो पाथ है मोशन का वो तो एक स्ट्रेट लाइन ही है, मेरा जो मोशन का पाथ है वो तो एक स्ट्रेट लाइन ही है। तो वन डी मोशन की सीधी डेफिनेशन है, ज़्यादा यार परेशान होने की जरूरत नहीं है, जो स्ट्रेट लाइन में चले वो वन डी मोशन है। खूब कोऑर्डिनेट उसके तीनों चेंज होते रहे, दो चेंज होते रहे, एक भी कोऑर्डिनेट चेंज ना हो, स्ट्रेट लाइन में हो। अब आता है two D motion. Two D motion देखो यार, टू डी मोशन मतलब कि एक मोशन जो एक प्लेन में कैप्चर किया जा सके। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन में मुझे देख रहे हैं, मेरे जो भी हाथ मूव कर रहे हैं वो एक प्लेन में मूव कर रहे हैं, क्योंकि आपकी स्क्रीन एक फ्लैट है। तो एक ऐसा मोशन जो किसी, एक ऐसा मोशन जो किसी प्लेन में ऑब्जर्व किया जा सके, जैसे कि मैं थोड़ा यहाँ पर करने की कोशिश करता हूँ। अब इसका भी कोऑर्डिनेशन से कोई लेना देना नहीं है, कोई ये ना कहे कि एक्स वाई चेंज होता है वही टू डी मोशन होता है। यार एक्स भी चेंज हो सकता है, वाई भी चेंज हो सकता है, जेड भी चेंज हो सकता है, वो भी टू डी मोशन हो सकता है। टू डी मोशन का सीधा मतलब है कोई भी मोशन जो एक प्लेन में ऑब्जर्व किया जा सके वो टू डी मोशन है। जैसे कि मान लीजिए मैं इसको फिर से, मेरा यही है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, वही यही रखेंगे, अब इसी कोने को मैं मान के चलूंगा अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस। इसके हिसाब से ये मेरा मोशन है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं इसे प्लेन में एक इसको चलाऊँ, इसके एक्स वाई जेड सारी जो कोऑर्डिनेट्स बदल रही हैं, लेकिन फिर भी ये टू डी मोशन है, क्योंकि एक ये इसको हम एक प्लेन में कैप्चर कर सकते हैं। लेकिन एक ऐसा मोशन जो एक प्लेन में कैप्चर किया जा सके, लिख के आ रहा होगा आपके सामने, ऐसा मोशन जो एक प्लेन में कैप्चर किया जा सके लेकिन वो एक स्ट्रेट लाइन मोशन ना हो, टू डी मोशन कहलाता है। सिंपल सी definition. Three D motion, three D motion, three D motion का मतलब ये मोशन, एक थ्री डी मोशन मतलब वो स्ट्रेट लाइन बानी, स्ट्रेट लाइन में भी ना हो और प्लेन में भी कैप्चर ना किया जा सके, वो केवल प्लेन में कैप्चर भी ना किया जा सके। ये अगर मेरे मार्कर को देखो आप तो ये एक थ्री डी वर्ल्ड में ऐसा घूम रहा है मक्खी की तरह, तो थ्री डी मोशन एक मक्खी का मोशन आपके सामने लिख के आ रहा होगा। तो वन डी मोशन क्या होता है कि एक स्ट्रेट लाइन में मोशन वन डी मोशन, एक प्लेन में मोशन वन डी मोशन पर not an straight line, three D motion एक मक्खी का मोशन ऐसा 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 इस तरफ ऐसा, ये थ्री डी मोशन हो जाएगा।
तो ये हो गया टाइप ऑफ motion. अब यार आगे हम लोग यार तीन चीज़ <clears throat> kinematics हम लोग सिर्फ position, velocity, displacement, acceleration के बारे में पढ़ेंगे। बड़ा सरल चैप्टर है, बेसिक मैथ है, बेसिक फंडामेंटल्स अगर समझ में आ गए kinematics में, बहुत सरल चैप्टर है, सिर्फ कैलकुलस है। हाँ, अगले, अगली जो वीडियो दो तीन होने वाली है उसमें मैं बेसिक आपको कैलकुलेशन, कैलकुलस मतलब बेसिक मैथ है जो यूज़ होने वाली है अपनी physics में, आगे की जितनी भी physics हम लोग पढ़ेंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और बढ़िया है, बिंदास चैप्टर है यार, इसको मज़े से पढ़ेंगे। और मैं अपने आप में भी इंप्रूवमेंट लाना चाहूँगा चीज़ों को और क्लियरिटी समझाने में और राइटिंग सुधारने में, ठीक है। तो थ्री डी motion तक हो गया था। अगली वीडियो में यार इसके बाद डायरेक्ट जब फिर से kinematics से कूदेंगे तो हम displacement को समझने की कोशिश करेंगे, position को समझने की कोशिश करेंगे, velocity को समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन कुछ तीन वीडियो हम आएंगी, वो आएंगी मैथ के बारे में कि जो कैलकुलस यार यूज़ होगी, डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन, कुछ ट्रिग्नोमेट्री, कुछ वेक्टर की थोड़ी सी फील, वो सारी हम लोग बताएंगे। तो आज के लिए टाटा बाय बाय।